तो अच्छा लाइव चल गया था नॉन स्टॉप
व्यवसायी को लोग आमतौर पे फ़ायदा कमाने वाला इंसान समझते हैं और एक चैम्बर को समूह उनका। लेकिन झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने अपने कई काम से अपनी छवि को बदला है। आज एक फिर से चैम्बर ने डिसीजन लिया है, वो डिसीजन एक तरीके से पार्शियल लॉकडाउन का है, सेल्फ इम्पोज किया है वो डिसीजन, सरकार के तरफ से इन पे थोपा नहीं गया है। क्या है वो डिसीजन, चैम्बर अध्यक्ष खुद बताएँगे। कुणाल जी, आज आप लोगों ने डिसीजन लिया है, क्या है वो डिसीजन?
पहले तो मैं आपको ये व्यवसायी और चैम्बर राज्य की ऐसी संस्था है जिन्होंने हमेशा अपना सामाजिक दायित्व निभाया है, बढ़ चढ़ के निभाया और हमेशा राजहित, व्यापार हित और जनहित में ही बात की है। आज आप देखें कोरोना जब प्रकोप इसका बढ़ा तो आज दस हज़ार परिवार को चैम्बर ने अपने तरफ से मुहैया, राशन मुहैया कराया। वो हर छोटे बड़े, हर व्यवसायी, हर व्यक्ति की बात करता है। अभी आप जिस तरह देख रहे हैं कि कम्युनिटी स्प्रेड बढ़ चुका है और ये रुकने का नाम नहीं ले रहा है। घर घर मोहल्ले में आप देखिए आज घर घर मोहल्ले में आप देखिए आज कोविड के मरीज पाए जा रहे हैं, मिल रहे हैं और वो बुरी तरह संक्रमित हो रहे हैं। तो तो इसी को पहल को करते हुए चैम्बर के सारी संबंध संस्थाओं के साथ कल एक वर्चुअल मीटिंग हुई थी पूरे राज्य से। तो सबका ये इसमें एकमत बात आई कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हुए, रिस्पॉन्सिबल बिजनेस करते हुए हम तीन दिन फ्राइडे, सैटरडे, संडे अपनी प्रतिष्ठानों को बंद रखें। ये चैम्बर ने अपील की है और हम सरकार को भी ये सुझाव देते हैं कि सरकार भी इसे इम्पोज कराए। जिस जिस तरह आज जो कम्युनिटी स्प्रेड बढ़ गया है उसकी चेन को, कोरोना की चेन को हम तोड़ने का प्रयास करें। देखिए, लोग जब तक घर से बाहर अनावश्यक निकलेंगे, बाजार में आएंगे और जो ह्यूमन इंटरफेरेंस जब तक हम बंद नहीं करेंगे तब तक हम इसे बच नहीं सकते हैं। और हमारे पास वैसी मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर भी इतनी नहीं है कि इतने लोग अगर हो जाएं, जिस जिस तरह पॉपुलेशन बर्स्ट है हमारे यहाँ, तो आने वाली स्थिति और भयावह हो जाएगी। तो हमें ये लगा कि हम अपने सामाजिक दायित्व को निभाते हुए अपने आप को, अपने परिवार को, अपने समाज को, अपने एम्प्लॉयज़ को हम किस तरह बचाएं। तो इस तरह एक ये निर्णय हुआ जिस पे सबकी सहमति हुई और इसमें हम ये सबको अपील करते हैं कि आप सब साथ आएँ और तीन दिन सिर्फ बंद नहीं, एक कर्फ्यू, क्योंकि बंद रहेगा तो लोग फिर अनावश्यक घर से बाहर घूमने के लिए निकलेंगे, चलो घूम के आते हैं। बट कर्फ्यू तरह सेल्फ इम्पोज्ड कर्फ्यू आप बोलिए, लोगों के लिए, हमारे लिए, ये सबके लिए अपील है कि हम इसमें आगे बढ़ें और इसको फॉलो करें।
तो जनता कर्फ्यू तो आप लगा रहे हैं, लेकिन एक चैम्बर का देख रहे हैं जितने भी प्रतिष्ठान हैं वहाँ पे तो बाकायदा अभी जो खुला भी हुआ है वहाँ सोशल डिस्टेंस भी मेंटेन हो जा रहा है, प्रॉपर सैनिटाइज किया जा रहा है, सबका मतलब थर्मो स्कैनर से स्कैन करके तभी एंट्री मिल रहा है। एहतियात के तौर पे तो वो सारे कुछ कर रहे हैं, लेकिन जो सब्जी मंडी है, फल मंडी है, जहाँ क्राउड दिख रहा है वो तो चैम्बर के दायरे से बाहर है। तो ये आपका डिसीजन कितना मतलब प्रभावशाली होगा कोरोना का चेन को ब्रेक करने में?
देखिए ये हर व्यक्ति से हम अपील कर रहे हैं। हम तभी हमने ये कहा कि हम सरकार से भी उनका सरकार को भी ये सुझाव देते हैं, उनका समर्थन चाहते हैं इसके ऊपर। आज मीडिया ने भी काफ़ी सकारात्मक रूप से चीज़ों को निभाई है, बट हम उतने मुझे लगता है डिसिप्लिन क्यों नहीं है, क्यों हम चीज़ों को नहीं समझ रहे हैं। हम चाहते हैं कि हम कार्य करें, व्यापार करें और घर के बगल वाले में ही भगत सिंह पैदा हो, ऐसा नहीं हो सकता है। हम सबको जिम्मेवारी निभानी होगी और हर एक व्यक्ति को, चाहे वो एक सब्जी वाला क्यों नहीं हो, आज प्रशासन को भी ये देखना होगा कि वो भी इसमें सम्मिलित हों और कड़ाई से जो भी सरकार के मापदंड हैं, एसओपी है, उसका पालन करें।
ये तो बेहतरीन कदम है, मतलब सप्ताह में तीन दिन बंद होने का, फ्राइडे सैटरडे संडे ऐसा तीन दिन रखा है। एक हो रहा है कि अभी सरकार के पास बेड नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी हो गई है, कोरोना पॉजिटिव भी है तो सरकार मजबूरन अब ये सिर्फ Jharkhand की बात नहीं है, आमतौर पे दूसरे राज्य के भी सरकार ये करिए कि अब घर में रहिए। चैम्बर के पास एक बड़ा जगह है, उनका होटल व्यवसाय से जो जुड़े हुए लोग हैं उनको क्यों नहीं चैम्बर अपनी तरफ से सरकार को कहता है, जैसे पेड क्वारंटाइन की भी बात आ रही है, उसमें कुछ सोचा आपने?
देखिए, मैं आपको अपडेट कर दूं, कल ही जिला प्रशासन से हमारी इस मुद्दे पे वार्ता हुई और हमने ये सुझाव उनको दिया और कल कुछ होटल ओनर्स के साथ प्रशासन की मीटिंग भी हुई थी कल एक बजे, इसी को लेके कि भाई आज डर के मारे लोग कोरोना टेस्ट नहीं कराना चाह रहे हैं, जिसके कारण उनके घर में कोरोना स्प्रेड हो रहा है। अच्छे अच्छे व्यवसायी, अच्छे अच्छे प्रतिष्ठित लोगों के यहाँ आज ये बीमारी फैल गई है, जस्ट ड्यू टू कि वो रिम्स का नाम सुनते हैं और वो निकलना नहीं चाहते हैं, उनके मन में एक भय पैदा हो गया है। तो ये हमें भी लोगों को एजुकेट करना होगा। जिस तरह से आज आप देखिए कि बिल्डिंग को सील कर दिया जा रहा है, ये लोग अपने कुछ दिन पहले ही आप देखे होंगे दैनिक अखबारों में सोसाइटी के लोगों ने उस व्यक्ति को सोसाइटी से बाहर निकाल दिया। तो ये चीज़ समझना होगा हमें कि इस तरह से हम अपने आप को इससे सजग करें। तो हमने इसी के लिए सुझाव भी दिया है कि भाई होटल्स जो हैं रांची में, प्राइवेट होटल्स हैं, लोग वहाँ पेड बेसिस में वहाँ पे आप आइसोलेशन सेंटर्स बना दें, उन्हें जो भी डॉक्टर्स है, एक डॉक्टर वहाँ रहें, विजिटिंग डॉक्टर रहें, जो भी एसिम्टोमेटिक लोग हैं, जो बहुत सीवियर सीवियरली इफेक्टेड नहीं है, तो वो एटलीस्ट वहाँ पे रहें सेल्फ आइसोलेशन में, तीन वक्त का खाना उन्हें मुहैया कराए, और जब उनका पॉजिटिव से नेगेटिव रिपोर्ट आ जाता है तो वहाँ से अपना घर वापस लौट सकते हैं। तो इससे सरकारी हॉस्पिटल्स का भी लोड कम होगा और लोग अपने बजट के अनुसार, भाई जिनका बजट 1500 का है वो 1500 वाले होटल में रुके, जिनका 3000 है 3000 में रुके, बट वो सारे जो मापदंड हैं वो हर होटल्स फॉलो करेंगे। तो इससे मैं समझता हूँ कि काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ेगा और ये चेन तोड़ने में काफ़ी सहायक रहेगा।
अब गवर्नमेंट भी सुनने में आ रहा है कि वो फैसला नहीं लेने वाली है सख्त। तो विजय जी, आप लोग के तरफ से कोई जब सेल्फ इम्पोज्ड कर लिया अपने आप पे एक, तो क्या गवर्नमेंट के लिए आपके पास कुछ प्लान है, कुछ सुझाव है उन?
नहीं, हम लोग सरकार से ये, सरकार को ये सुझाव देना चाहते हैं कि अगर वीक में तीन दिन का लॉकडाउन अगर होगा तो ये हम लोगों की सोच है कि इससे ये कोरोना के ऊपर में, कोरोना बीमारी जो जो फैल रही है जिस हिसाब से, उस पर चीज़ें रुकेंगी। और इसमें हम लोग इसको कर्फ्यू के रूप में लें कि ऐसा नहीं कि आधा अधूरा चले तो ये बिना सरकार के संभव नहीं है। हम लोग आज अगर अगर अपनी दुकानें, अपने प्रतिष्ठान बंद भी करते हैं, लेकिन उसमें सरकार का सहयोग नहीं रहेगा, सरकार अगर चाहेगी तभी ये चीज़ें हो सकती हैं, क्या कि आज ट्रांसपोर्टेशन है या जो भी चीज़ है। तो इसमें हम लोगों का है कि retail medicine shop and milk, ये दो चीज़ को इससे मुक्त रखते हुए बाकी वेजिटेबल मार्केट को भी पहले से अनाउंस रहेगा तो हर आदमी प्रिपेयर्ड रहेगा कि भाई मेरे को तीन दिन बाहर नहीं निकलना है, तीन दिन की व्यवस्था हमको खाने पीने की कर लेनी है, चाहे वो सब्जी मार्केट हो, चाहे वो गल्ले किराने की दुकान का है। तो अगर उस ढंग से हम लोग इस चीज़ को लेंगे तो हमको लगता है कि ये हम लोग इस पर ज़रूर विजय प्राप्त करेंगे। और तीन वीक में, तीन वीक हम लोग चलें, इसमें सारी चीज़ें आ जाएंगे कि कितने नंबर ऑफ पेशेंट घटते हैं अपने, तो ये ट्रायल बेसिस पे।
ट्रायल बेसिस पे भी। ठीक है। तो चैम्बर का ये जो फैसला है कि सप्ताह में तीन है, चैम्बर ये चाह रहा है कि ये जनता कर्फ्यू तो हम लोगों ने अपनी तरफ से डिक्लेयर करके रखा है, लेकिन सही सरकार भी इसको सहयोग करे तभी इसका जो मकसद है वो पूरा हो पाएगा। अब देखिए सरकार हेमंत जी क्या फैसला लेते हैं। चैम्बर हो सकता है फ़िलहाल आपसे मिलेगा भी हेमंत जी, इनके पे भी विचार कीजिए और जो कोरोना का सर्किल ये तोड़ने की बात कर रहे हैं उसमें थोड़ा अपना भी भागीदारी निभाइए।
Thank you.